Hello guys, welcome back to another video. देखिए, इस वीडियो पे हम लोग बताएंगे और हम लोग जानेंगे कि वैक्सीनेशन की प्रोसेस और गवर्नमेंट के इस डिसीजन की वजह से आज आपको तीन शेयरों में ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल सकती है। इन तीनों शेयर्स के टेक्निकल लेवल्स की बात करूंगा, लेकिन जो मेरे लिए सबसे मोमेंटम वाला स्टॉक होगा वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। देखिए, न्यूज़ की है और गवर्नमेंट का डिसीजन जो है वो डिसाइड किया गया है कि कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीनेशन है वो एक मई से 18 साल से बड़े जितने भी लोग हैं उनको वैक्सीनेशन के प्रोसेस पे लाया जाएगा और उनको लगाने की अनुमति दी गई है एक मई से। तो इसका रिएक्शन जो है ना, आज इस न्यूज़ का रिएक्शन और इस डिसीजन का रिएक्शन आपको आज तीन शेयर में देखने को मिलेगा। और देखिए, मार्केट किसी भी डायरेक्शन पे रहे और ये जो डायरेक्शन है सिर्फ और सिर्फ कोविड नाइन्टीन को लेकर ही है। तो कोविड नाइन्टीन को लेकर जो प्रोसेस चल रही है और जो लॉकडाउन्स वगैरह की बात की जा रही है वो पूरी तरीके से गवर्नमेंट लॉकडाउन के फेवर पे बिल्कुल नहीं होगा, बिकॉज़ अगर पूरा लॉकडाउन होगा तो फिर से आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते दिखेंगे। तो अभी जो ये वैक्सीनेशन की प्रोसेस है, ये अगर 18 साल के लोगों को भी लगेगा, 18 साल प्लस जितने भी हैं उनको लगेगा, तो क्या हो जाएगा वैक्सीनेशन की प्रोसेस में और वैक्सीन की बिक्री पे बहुत ज़्यादा असर पड़ेगा, बढ़त होगी और इसी की वजह से तीन शेयर। तो चलिए एक एक करके देखता हूँ, लेकिन मैं एक चीज़ कहना चाहूँ, देखिए हमारा एक दूसरा चैनल है शेयर मार्केट अपडेट के नाम से, जिसमें स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग ये टीवी चैनल्स पे दिए गए जो डिस्कस की जाती है उसके क्लिप्स डाले जाते हैं, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। देखिए ये सभी क्लिप्स आपको स्टॉक मार्केट के रिगार्डिंग अपडेट करता है। और मैंने जो वीडियो कंपोज मैं जो वीडियो अभी कंपोज कर रहा हूँ उसकी जो डिटेल्स है वो ऑलरेडी मैंने यहाँ पे डाल दिया है वीडियो के माध्यम से। तो अगर आप हमारे दूसरे चैनल पर रहते तो मुझे ये वीडियो कवर नहीं करना पड़ता, बट टेक्निकल लेवल्स जो है यहाँ पे आपको नहीं दिखेंगे, वो लेवल्स आपको हमारे दूसरे चैनल से ही देखना होगा। बट अपडेट जो आती है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहती है, काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। तो ज़रूर विजिट कीजिए चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पे मिलेगा। और अगर वीडियो पे, अगर चैनल पे दिए गए कंटेंट आपको पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, पहला स्टॉक होगा doctor Reddy's laboratories. Doctor Reddy's laboratory और इन सभी फार्मा सेक्टर से जुड़े जितने भी स्टॉक है, मैं आपको यहाँ पे दो स्टॉक बताऊंगा, दोनों पे आज मोमेंटम होगी और आपका ये जो 2000 वाला सीरीज है वो आपको आज कंप्लीट होता दिखेगा। स्टॉक 4980 और 4990 इवन 5000 के ऊपर अगर निकल जाए तब इस पे पोजीशन बनाएंगे विद स्टॉप लॉस ऑफ 4960। जी हाँ, उनचास सौ साठ रुपये का स्टॉप लॉस मेंटेन करेंगे। स्टॉक पे अपसाइड हुई तो बावन सौ रुपये तक की मोमेंटम आपको देखने को मिल सकती है पोजिशनली, बट आपका जैसे ही टू थाउजेंड कंप्लीट हो जाए आप बाहर निकल जाइएगा। और अगर आप पोजिशनली होल्ड करते हैं तो फिर स्टॉक पे आपको फिफ्टी टू हंड्रेड के लेवल्स भी देखने को मिल सकता है। तो ये रहेगा डॉक्टर रेड्डीज़ लेबोरेटरी में। जब तक ये स्टॉक फोर्टी नाइन हंड्रेड नाइन्टी और फोर्टी नाइन हंड्रेड फिफ्टी के ऊपर ना निकले आप इस पे बाइंग पोजीशन नहीं बनाएंगे और बाइंग पोजीशन इसी के आसपास में बनाइए बनाइएगा, because इसका जो स्टॉप लॉस उस समय मेंटेन होगा वो फोर्टी नाइन हंड्रेड एट्टी और फोर्टी नाइन हंड्रेड सिक्सटी इसी के बीच में आप अप्रोप्रिएट स्टॉप लॉस जरूर मेंटेन कीजिएगा। सबसे ज़्यादा फोर्टी नाइन हंड्रेड सिक्सटी और सेवेंटी होगा, एट्टी थोड़ा सा क्लोजली हो जा रहा तो थोड़ा सा रिस्क लेने की कैपेसिटी होगी तो फोर्टी नाइन हंड्रेड सेवेंटी का स्टॉप लॉस मेंटेन कीजिए। स्टॉक पे फिफ्टी टू हंड्रेड तक के मोमेंटम आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए नेक्स्ट स्टॉक एस्ट्राजेनेका फार्मा होगा। एस्ट्राजेनेका फार्मा में भी मोमेंटम आपको देखने को मिल सकती है और ये स्टॉक बहुत नीचे के लेवल्स पे है तो यहाँ पे एक पोजीशन बनाया जा सकता। फिर से इस स्टॉक पे जो आ, हम लोग पोजीशन बनाएंगे वो थर्टी नाइन हंड्रेड के ऊपर पे बनाएंगे। जब तक थर्टी नाइन हंड्रेड का लेवल नहीं निकलेगा हम लोग इस पे पोजीशन नहीं, sorry thirty six hundred, thirty six hundred thirty का लेवल है, थर्टी सिक्स हंड्रेड थर्टी का लेवल है, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, मैंने मिस्टेक से कह दिया। थर्टी सिक्स हंड्रेड थर्टी के ऊपर पे जाए, इस पे पोजीशन बनाइए। इसमें आपको थर्टी एट नाइन्टी और थर्टी नाइन हंड्रेड इतने तक के अपसाइड मोमेंटम आज आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन हम लोग क्या करेंगे, बहुत ज़्यादा अगर गैप में, गैप अप में खुले तो हम लोग फिर इसे अवॉइड करेंगे और फिर नीचे के लेवल्स पे आने देंगे और थर्टी सिक्स हंड्रेड थर्टी के आसपास में ही हम लोग पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे with stop loss of thirteen hundred, thirty six hundred. तो ये दो काउंटर्स है जो आज आपको मोमेंटम अच्छा खासा दिखा सकता है। रेडार पर रखिए, वॉच लिस्ट पर रखिए, पेपर ट्रेडिंग कीजिए। जब कॉन्फिडेंस बिल्ड हो हमारे ऊपर तब स्टॉक पे बाई सेल कीजिएगा। और ऐसे भी मैं तो कहता हूँ आप अपनी ज़रूर एनालिसिस कीजिएगा तभी स्टॉक पे बनिएगा। This is my disclaimer. और मोमेंटम देखिए क्या हो रहा, बिकॉज मार्केट वन साइडेड हो सकता, तो मार्केट अगर गिरता भी है तो आपको इन सभी स्टॉक्स पे गिरावट एटलीस्ट देखने को नहीं मिलेगी। मोमेंटम तेज हो या ना हो, बट आपको अभी फार्मा इंडस्ट्री पे ही पैसे लगाने हैं जब तक ये कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन पूरी तरीके से उभर न जाए। वो भी ऐसे फार्मा कंपनीज पे जो कॉन्फिडेंस बिल्ड करता है, फंडामेंटली स्ट्रांग है। ये दोनों कंपनियां फंडामेंटली इतनी स्ट्रांग है कि आपको बिलीव नहीं होगा। आप, आप अगर इसकी डिटेल्स वाली वीडियो हमसे चाहेंगे तो मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करवाऊंगा। एस्ट्राजेनेका तो एक मल्टी बैगर share है ऑलरेडी और काफ़ी बेहतरीन कंपनी है। इसके बारे में हमने बहुत बार डिटेल्स में वीडियो बनाया, अगर आप चाहेंगे तो फिर आपको मैं एक वीडियो ज़रूर प्रोवाइड करवाऊंगा। स्टॉक काफ़ी नीचे मिल रहा, एक बार ज़रूर ध्यान दीजिएगा। पोजिशनली भी ये स्टॉक आपको फोर थाउजेंड तक के मोमेंटम आपको पोजिशनली देने का दमसम रखता है। मैं आशा करता हूँ आपको बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो के माध्यम से बता पाया हूँ। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।